दोस्तों, एक व्यक्ती एक मार्ग में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था, तब ही अचानक वह दूसरे व्यक्ती से टकरा गया। इस पर वह दूसरा व्यक्ती क्रोधित होकर कहता है, रे जानवर हो, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता? एक सांड की तरह लगातार आगे बढ़ते जा रहे हो, इस पर पहला व्यक्ती कहता है, काश, आप जो कह रहे हैं, वही सत्य होता, लेकिन दुर्भाग्य वश, मैं एक मनुष्य हूँ। उस पहले व्यक्ती के मुख से यह सुनकर उस दूसरे व्यक्ती का क्रोध शान्थ हो गया, वह उस पहले व्यक्ती से कहता है, लगता है तुम बहुत दुखी हो, वरना सौभाग्य की बात को दुर्भाग्य न कहते, क्योंकि एक इनसान का जन्म पाना तो बड़े ही करते हुए देखा है, क्या आपने कभी किसी जानवर को, किसी दूसरे जानवर को धोखा देते हुए देखा है, क्या आपने किसी जानवर को अपने अतीत या फिर अपने भविश्य के लिए परेशान होते हुए देखा है, ऐसे में मनुष्य का जीवन भला सौभाग्य की ब बहुत बड़ी समस्या आपड़ी है। यदि ऐसा है तो तुम्हें इसका समाधान महात्मा बुद्ध के पास मिल जाएगा। तो वहाँ जाओ। तभी पहला व्यक्ति कहता है कि कौन है। क्या कोई साधू है, महात्मा है, रश्यमुनी है, पंडित है। अगर वह इन में से हैं ये मैं भी नहीं जानता। बस मैं इतना ही जानता हूँ कि जो भी उनके पास जाता है, उनकी सभी समस्याओं का समाधान वह बड़ी सरलता से कर देते हैं। जो भी उनके पास आता है, वह अपने सारे दुख दर्द वहीं पर छोड़ कर चला आता है। उस दूसरे व्यक्ति का समाधान बड़ी सरलता से कर देते हैं। इतना कहकर वह व्यक्ति अगले ही दिन महात्मा बुद्ध से मिलने के लिए निकल पड़ा। लगातार तीन दिन की यात्रा करने के बाद आखिरकार वह महात्मा बुद्ध के पास जा पहुंचा। जब वह महात्मा बुद्ध के करी जीवन अनमोल है। इसका उपयोग कर मनुष्य जीवन के उच्चतम शिखर तक पहुँच सकता है। और इसी मनुष्य जीवन के कारण हम मनुष्य पशुओं से नीचे भी आ सकते हैं। मनुष्य के जीवन में कीमती जैसा क्या है। हम चिंता करते हैं, परेशान रहते हैं, हम अपने भविश्य के लिए हमेशा चिंतित रहते हैं। ऐसे ही हजारों प्रकार की समस्याएं हम मनुष्य के जीवन में चलती रहती हैं। लेकिन आप क्या जाने? आप तो एक साधू हैं आपने तो ये सारी चीजें त्याग दी हैं और इसीलिए शायद आप ये सारी बातें बड़ी आसानी से कह सकते हैं। मुझे तो यही लगता है कि मनुष्य का जीवन बहुत ही कठिन हैं। हमें इसे समाप्त कर लेना चाहिए। आपने कभी किसी पशुओं को देखा है ना तो वह चिंता करते हैं, ना ही उन्हें किसी तरह की तकलीफ होती हैं, ना ही वह कोई परेशानी में रहते हैं। वह तो अपना जीवन मौज मस्ती में जीते हैं, ना ही उन्हें अपने भूत काल की चिंता होती है, और ना ही भविश्य की, ना ही वह किसी को धोखा देते हैं, और ना ही किसी से शिकायत करते हैं, वह तो बस अपना जीवन जीते रहते हैं, और वही पर दूसरी तरफ हम मनुष्य का जीवन ठीक इसका उल्टा है। प्रणाम किया। प्रणाम किया जीवन ठीक इसके चरणों में जा गिरा और उनसे कहने लगा। इसका मतलब यह तो नहीं कि पशुओं के जीवन में कोई संघर्ष नहीं है। पशुओं के जीवन में तो जन्म से लेकर मृत्यू तक संघर्ष ही होता है। अगर हम उन पशुओं की तरह अपने जीवन में संघर्ष करने लगें तो मनुष्य का जीवन अपने आप ही सफल हो जाएगा। इतना संघर्ष अगर एक मनुष्य अपने जीवन में कर ले तो वह जो चाहता है वह कर सकता है उसे पा सकता है और जबकि इतना संघर्ष करने के बाद भी वह पशुओं अपने जीवन में कुछ भी नहीं कर पाता। भनतेव। मेरी सारी चिंताएं, सारी समस्याएं, सारी परिशानियां हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएं और मेरा जीवन हमेशा हमेशा के लिए सुखमय बन जाए। उस व्यक्ति की यह बात सुनकर महात्मा बुद्ध एक बार फिर से मुस्कुराने लगे और उस व्यक्ति से कहते हैं भनते। मैं तुम्हें वह चीज तो नहीं दे सकता, लेकिन हाँ, मैं तुम्हें वहां तक पहुँचने का रास्ता जरूर बता सकता हूँ। यदि तुम वहां तक पहुँचने का संघर्ष कर लो, तो तुम वहां तक पहुँच ही जाओगे और तुम्हें वह चीज मिल जाएगी। लेकिन मेरी एक बात और याद रखना कि इसका अर्थ यह भी नहीं है कि इसके बाद से तुम्हारे जीवन में परेशानिया या फिर समस्याएं आनी बंद हो जाएंगी। तुम्हें कभी भी धोखा नहीं मिलेगा, सब कुछ तुम्हारे पास ही होगा, लेकिन फिर भी वह तुमसे दूर रहेगा। महात्मा बुद्ध की यह बात सुनकर व्यक्ति महात्मा बुद्ध के सामने दोनों हाथ जोड़कर महात्मा बुद्ध से कहता है, हे बुद्ध बताईए वह चीज क्या है और मुझे कहां मिलेगी मैं उस चीज को पाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ मैं अपना पूरा प्रयास लगा दूँगा लेकिन उस चीज को हासिल करके ही दम लूँगा इस पर महात्मा बुद्ध ने उस व्यक्ति से कहा सोच लो भंते एक बार यदि तुमने रास्ता शुरू कर दिया तो तुम्हें उस रास्ते पर चलते ही रहना होगा जब तक कि तुम अपनी मन्जिल को पाने ही लेते हैं और यह रास्ता अत्यंत संघर्षों से भरा होगा क्या तुम अपनी मन्जिल तक पहुँच पाओगे इस पर व्यक्ति कहता है आप मुझे वह मार्ग बताईए मैं उस पर चलूँगा मैं अपनी अंतिम सांस तक संघर्ष करूँगा लेकिन उस चीज को हासिल करके ही दम लूँगा इस पर महात्मा बुद्ध कहते हैं सुनो उस चीज का नाम है शांती जो तुमारे मन के भीतर गहराईओं में है जैसे यह समुद्र की लहरें उपर से तो बड़ी तीवर नजर आती हैं और उच्छाल मारती हैं जिन्हें देखकर हमारा मन घबरा जाता है परन्तु ठीक इसी के विपरीत उसकी गहराई में वह बहुत ही शांत होता है और ठीक इसी प्रकार हमारे मन की गहराईओं में भी वह शांती छिपी हुई है तुम्हें अपने मन की गहराईयों में उस शान्ती को खोजना होगा उस शान्ती के लिए संगर्ष करना होगा और अगर तुम रास्ते से नहीं भटके तो जैसा मैंने तुम्हें कहा है वह सब तुम्हें मिलेगा जो तुम चाहते हो महात्मा बुद्ध के मुख से यह सुनकर वह व्यक्ति कहता है हे तथागत मैंने तो सोचा था कि आप मुझे कोई ऐसी वस्तु बताएंगे जिसे मैं किसी भी हालत में खोज लूँगा और उसके बाद मेरा जीवन सुख में बन जाएगा इस दुनिया में ऐसी कोई चीज जिसे खोजा नहीं गया उसे तो खोजा जा सकता है लिकिन मैं अपने मन के भीतर कैसे जा सकता हूँ वहां भला कौन सा मार्ग जाता है वहां भला ऐसी कौन सी सवारी जाती है जिस मार्ग पर मैं चल कर या फिर उस सवारी के द्वारा वहां तक पहुँच सकता हूँ इस पर महात्मा बुद्ध मुस्कुराने लगे और उस व्यक्ति से कहते हैं भंते वहां पर कोई सवारी नहीं जाती और नहीं वहां पर मनुष्य पैदल जा सकता है फिर भी वह एक मार्ग है और उस मार्ग पर चलना ही पड़ता है इस पर वह व्यक्ति कहता है हे बुद्ध तो आप मुझे बताइए मैं उस मार्ग पर चलकर कैसे अपने मन के भीतर की उस शांती को खोज सकता हूँ इस पर महात्मा बुद्ध ने कहा इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली क्या है इसका जवाब देते हुए वह व्यक्ति कहता है हे बुद्ध इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली चक्रवर्ती समराठ है जिसके पास असीम शक्ति है जिसके पास सब कुछ है उसके पास किसी चीज की कोई कमी नहीं इसके जवाब में महात्मा बुद्ध कहते हैं नहीं इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली चीज है इच्छा और यही इच्छा इस दुनिया को चला रही है जो कोई भी कुछ भी कर रहा है वह उसकी इच्छा का ही परिणाम है उसका कर्म है सब कुछ उसकी इच्छा के अनुसार ही चल रहा है जहां तक बात है एक चक्रवर्ती समराट की तो एक इच्छा एक चक्रवर्ती समराट को भी धूल में मिटा सकती है और वहीं पर उसी के विपरीत एक इच्छा एक आम इंसान को भी एक चक्रवर्ती समराट बनाने में सक्षम है इस दुनिया में जो कोई भी है जहां कहीं भी है जिस किसी भी परिस्थिती में है वह उसकी इच्छा के अनुसार ही है वह उसकी इच्छा का परिणाम ही है अपनी इच्छा के बल पर मनुष्य इस जीवन में कुछ भी कर सकता है लेकिन एक वास्तविक्ता यह भी है कि मनुष्य अपनी इच्छा पर नियंतरण नहीं कर पाता जिस कारण उसके जीवन में वह सब भी घटित होता रहता है जिसकी वह चाहत नहीं रखता हमारे मन की बुरी इच्छाएं हमारी तरफ बुरी चीजों को खीचती है इसलिए इच्छा बहुत सोच समझ कर करनी चाहिए हमें अपने जीवन में क्या चाहिए ये केवल हम अपनी इच्छा से ही निर्धारित कर सकते है इस पर वह व्यक्ति कहता है हे बुद्ध तो क्या मैं अगर यह इच्छा करूँ कि मुझे अपने मन की भीतर की शान्ति मिल जाए तो क्या वह मुझे मिल जाएगी तभी महात्मा बुद्ध कहते हैं भनते इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली इच्छा अवश्य ही है परन्तु फिर भी मनुष्य न जाने अपने जीवन में तरह तरह की इच्छाएं पालता है लेकिन वह सारी इच्छाएं उसकी पूर्ण नहीं हो पाती जानते हो क्यों? क्योंकि उस इच्छा को पूरा करने के लिए एक और चीज की आवश्यक्ता पड़ती है और वह एक चीज की कमी मनुष्य के जीवन में हमेशा बनी रहती है क्या तुम उसके बारे में जानते हो? इस पर वह व्यक्ति कहता है नहीं बुद्ध, मैं नहीं जानता वह क्या चीज है? तभी महात्मा बुद्ध कहते हैं भनते संकल्प संकल्प के बिना इच्छा व्यर्थ है संकल्प के बिना तुम चाहे कितनी भी बड़ी इच्छा क्यों न कर लो लेकिन वह कभी पूरी नहीं हो सकती संकल्प जितना मजबूत होगा तुम्हारी इच्छा भी पूरी होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी और संकल्प जितना कमजोर होगा तुम्हारी इच्छा भी उतनी ही कमजोर होगी इस पर वह व्यक्ति महात्मा बुद्ध से कहता है हे बुद्ध तो इसका अर्थ यह हुआ कि यदि मुझे शान्ती पाने की इच्छा है और मैं इसे पाने के लिए द्रिढ संकल्प करूँ तो क्या मुझे वह शान्ती मिल जाएगी तब ही महात्मा बुद्ध कहते हैं भंते, संकल्प भले ही इच्छा को शक्ति प्रदान करता है परंतु इच्छा और द्रिढ संकल्प होने के बाद भी व्यक्ति अपने मन्जिल तक पहुँच नहीं पाता क्योंकि वह राह में भटक जाता है और फिर ठक हार कर वह अपने संकल्प को त्याग देता है और अपनी इच्छाओं को छोड़ देता है क्या तुम जानते हो ऐसा क्यों होता है इस पर वह व्यक्ति कहता है हे बुद्ध मुझे नहीं पता तब ही महात्मा बुद्ध कहते हैं क्योंकि किसी भी मार्ग पर चलने के लिए उस मार्ग के ग्यान का होना बहुत आवश्यक है और यह ग्यान हमें उस मार्ग पर चलकर ही मिल सकता है न कि केवल बैठ कर सोचने से और जब हम उस मार्ग पर चलते हैं तो हमें छोटी मोटी दिक्कतें, समस्याएं, परिशानियां आती ही रहती हैं और हम उन छोटी-छोटी समस्याओं में फंस कर रह जाते हैं और हमारा संकल्प तूट जाता है। हमारी इच्छा उन छोटी-छोटी समस्याओं के सामने कमजोर पड़ जाती है और हम उन समस्याओं के सामने घुटने टेक देते हैं, हार मान लेते हैं और हमारा पूरा का पूरा जीवन फिर उन्ही समस्याओं के इर्दगिर्द घूमता रह जाता है और हमारा पूरा जीवन वहीं पर समाप्त हो जाता है इस पर व्यक्ति कहता है हे बुद्ध, मैं आपकी बातों को समझने का बहुत प्रयास कर रहा हूं लेकिन मुझे आपकी सारी बातें समझ नहीं आ रही कृपया करके आप मुझे साफ और स्पष्ट तौर पर समझाने का प्रयास करें तभी महात्मा बुद्ध ने उस व्यक्ति से कहा भंते, मान लो कि तुम्हें किसी गाव में जाना है और वहां पर किसी व्यक्ति से मिleना है और तुमने यह द्रढ शंकल्प किया है कि तुम उस व्यक्ति से मिलकर ही रहोगे तुमने अपना सफर टो शुरू किया लेकिन काफी वर्षों के प्रयास के बाद भी न तो वह गाव खोज पाये और नहीं उस व्यक्ति से मिल पाए तो ऐसे में क्या हुआ इसके जवाब में व्यक्ति कहता है ए बुद्ध भला ऐसा कैसे हो सकता है यदि मैं जीवित हूँ और वह व्यक्ति भी जीवित है जिससे मैं मिलना चाहता हूँ और मुझे वह गाव पता है तो मैं उससे अवश्य ही मिल लूँगा तब ही महात्मा बुद्ध कहते हैं भंते तुम्हें उस गाव का नाम पता है और तुम्हें जिसे मिलना है उसका नाम भी तुम्हें पता है पर तुम्हें यह नहीं पता कि गाव किस दिशा में है तो ऐसे में तुम कौन सा मार्ग पकड़ोगे और किस मार्ग पर आगे बढ़ोगे यदि मान लो कि तुमने किसी विपरीत मार्ग को पकड़ लिया तो क्या वह तुम्हें उस गाव तक ले जाएगा क्या वह तुम्हें उस व्यक्ति तक मिला पाएगा इस पर वह व्यक्ति कहता है हे बुद्ध, इस अवस्था में तो ये कार्य बिल्कुल भी असंभव होगा इस पर महात्मा बुद्ध मुस्कुराते हुए उस युवक से कहते हैं भंते, मैं कबसे यही तुम्हें समझाने का प्रयास कर रहा हूँ हमारी इच्छा, संकल्प होने के बाद भी हमें सही मार्ग का ज्यान होना आवश्चक है शांती को खोजने का जो मार्ग है, वह ध्यान और ध्यान भीतर होता है, बाहर नहीं जब तुम अपने भीतर की शांती को खोजने के लिए ध्यान के मार्ग पर आगे बढ़ो कि अपनी इच्छा की पूर्ती के लिए तुम उस मार्ग पर आगे की ओर बढ़ते चलोगे तो हो सकता है कि तुम्हारी राह में छोटी-छोटी मुसीबतें, दिक्कत या तकलीफ आए लेकिन तुम्हें उन समस्याओं का सामना करना ही पड़ेगा तुम्हें उन से लड़ना होगा, उन से संघर्ष करना ही होगा क्योंकि वह मार्ग तुम्हारे लिए बिलकुल नया है और पहली बार जब हम किसी मार्ग पर आगे बढ़ते हैं तो हमें यह नहीं पता होता कि अगला पड़ाव क्या होगा और आगे कौन सी कठिनाईयां आने वाली हैं हमें तो वहाँ पर जाने के बाद ही पता चल पाएगा वहीं पर दूसरी तरफ जो मनुष्य इन छोटी छोटी दिक्कतों में नहीं फसता वह अपने संकल्प पर द्रिड़ बना रहता है अपने जीवन में वह सब कुछ पा लेता है जो वह चाहता है और अपनी मन्जिल पर पहुँच कर उसे असीम शान्ती भी मिलती है और जब मनुष्य अपने लक्ष को प्राप्त कर ही लेता है तब उसे और कुछ पाने की इच्छा नहीं रह जाती इसी प्रकार यदि तुम भी केवल मार्ग पर आगे बढ़ते रहो तो तुम भी अपने मन के अंतर तक पहुँच जाओगे और वहाँ पहुचने के बाद तुम्हें किसी चीज की कोई आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी नहीं तुम्हें कोई धोखा दे पाएगा नहीं तुम्हें कोई लूट पाएगा और नहीं तुम्हें कोई दुख पहुचा पाएगा उस अवस्था में पहुचने के बाद नहीं कोई मोह नहीं कोई चिंता और नहीं कोई समस्या रहेगी तुम उस परिस्थिती से बड़ी सरलता से निकल पाओगे और जब तुम अपने मन की उस शान्ती को प्राप्त कर लोगे, तो तुम एक पशु तो नहीं रहोगे और नहीं एक मनुष्य रहोगे, बलकि तुम मनुष्य से भी और उंचा दर्जा प्राप्त कर लोगे, और फिर तुम्हें कोई भी दुख कभी छू नहीं पाएगा, फिर महात्मा बुद्ध की यह बात सुनकर वह व्यक्ती महात्मा बुद्ध के चरणों में गिर पड़ा और महात्मा बुद्ध से कहता है हे बुद्ध आपकी सारी बातें सत्य हैं मैं आपकी सारी बातें समझ चुका हूँ लेकिन फिर भी मेरे मन में एक दुविधा है मेरे पास क्या ऐसी कोई चीज नहीं रख सकता जिससे मेरी सारी दुख, सारी तकलीफें, सारी कठिनाईयां हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएं इस पर महात्मा बुद्ध मुस्कुराते हुए कहते हैं भनते, यदि तुम बाहरी दुनिया से कुछ अपने पास रखना चाहते हो, तो तुम उस शान्ती को पाने का प्रयास छोड़ ही दो क्योंकि तुम कुछ ऐसा पाना चाहते हो, जिससे तुम्हारी समस्याएं कभी समाप्त नहीं होंगी, बलकि और बढ़ती चली जाएंगी चारों ओर केवल शान्ती ही शान्ती है, हमें तो बाहर की शान्ती नजर आती है, लेकिन हमारे भीतर की शान्ती हमें नजर नहीं आती, और जो शान्ती हम बाहर की ओर देख रहे हैं, वह बाहर नहीं, बलकि हमारे भीतर ही है, इसलिए जब तक तुम अपने अंतर को ठीक नह उसके पास महात्मा बुद्ध के बताये गए रास्ते के अलावा और कोई मार्ग भी नहीं था। और उससे वह और बहतर कर सकता है। दोस्तों, आपने आज के इस वीडियो से क्या सीखा? वह मुझे आप कॉमेंट में बता सकते हैं। इसी के साथ मैं उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को उस इंसान को शेर करें और उसी के ठीक बाद चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना खयाल रखें। धन्यवाद और नमो बुद्धाये।